बॉली रेक्ट्रे सुश्मिता सेन अपने काम को लेकर तचर्चा में रहती ही हैं साथ ही अपने प्रोस्नल लाइफ में भी टॉप आफ दा टाउन बनी रहती हैं शोशल मीडिया पर उनके रिलेशन्शिप को लेकर अकसर खबरे बनती रहती हैं पिछले दिनों ललित मोदी के साथ उनका नाम जुड़ने पर उन्हें ट्रोल भी होना पड़ा था और वहीं फिलहाल के दिनों में एक्ट्रेस काफी खुश-खुश से नजर आ रही हैं सुश्मिता सेन जल्द ही अपने 47 साल में कदम रखने वाली है और आने वाले 19 नुवंबर को एक्ट्रेस का बर्थ दे है और हाला कि करीब एक हफ़ते पहले ही उनकी एक्साइटमेंट अपने जनम दिन को लेकर जहलकने लगी है और इतना ही नहीं अपने बर्थ दे की खुशी में वो विदेश निकल पड़ी है जी हाँ आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं लग रहा है कि शुश्मिता सेन अपना बर्थ दे विदेश में ही मनाने वाली है दरसल सुश्मिता ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि वो अपने बर्थ दे सेलिब्रेशन के लिए विदेश निकल पड़ी है उन्होंने लिखा है जाने और उड़ने के लिए तयार बर्थदे सेलिब्रेशन के लिए एक हफते का काउंट अन शिरू ओ क्या मैंने बता दिया? मुझे बर्थदे पसंद है I love you दोस्तो और सुश्मिता से ने इसके साथ एक तस्वीर भी शियर की है इसमें वो सूट बूट पहने, आँखों पर गोगल्स लगाए बिल्कुल लेडी बॉस लुक में नजर आ रही है वहीं अगर उनके एक्स बॉइफरेंड रोहमन की बात की जाए तो फिर पिछले साल क्या हुआ था? वो भी हम आपको बताते चलते हैं दरसल पिछले साल 2021 में शुश्मिता सेन रोमन शौल के साथ रिलेशन्शिप में थी ऐसे में एक्ट्रेस का पिछला बर्थ दे भी उनके लिए खास रहा था दोनों लंबे समय से एक दूसरे को डेट कर रहे थे वहीं अब दोनों का ब्रेक अप हो चुका है लेकिन अक्सर किसी पार्टी या आउटिंग पर दोनों एक साथ नजर आही जाते हैं वर्ग फ्रंट की बात करें तो शुश्मिता सेन इन दिनों वेब सीरीज तालीम में वियस्त है तो शुश्मिता सेन और इसके साथ ही ललित मोदी को काफी जादा ट्रोल भी किया गया था और लोगों के क्या-क्या कमेंट्स आए थे वो तो हम बता भी नहीं सकते दरसल कोई कह रहा था कि ललित मोदी वुजर्ग हो गये हैं और शुश्मिता सेन की टेस्ट को क्या हो गया है ऐसे ही कई कई अफवाये शुश्मिता सेन को लेकर फैलाई जा रही थी और इसके साथ ही शुश्मिता सेन को ट्रोल भी किया जा रहा था लेकिन जो भी हो जो प्यारे दोस्त शुश्मिता को अपना दोस्त हमदर्द मानते हैं वो उनके साथ ही रहते हैं जी हाँ और कई तरिशक भी सुस्मिता सेन के काफ़ी फैन है उनके फैन फॉलिंग की बात करें तो लोग उन्हें काफ़ी जादा पसंद करते हैं सुस्मिता की हल चलसी और चिलबुली और मिठा सावाज सभी को बहुत पसंद आती है